डेट्स एंड नेट्स, यहाँ पर हर तरह के खजूरें जो अरब कंट्रीज से, ईरान से आए, और यहाँ पर अंजीर, जैतून का तेल, हर तरह के सेहत के लिए बहुत ही ज़रूरी आइटम्स खाने के लिए यहाँ पर मौजूद है। यह दुकान खंजर गली दरगाह के बिल्कुल बाजू में, शालीमार होटल के बिल्कुल पीछे, हरमैन डेट्स एंड नेट्स, सेहत के लिए यहाँ पर आना न भूलिए। आदाब, मैं जमील अहमद, ये Prime news India और संचार टाइम क्राइम न्यूज़ है। आइए देखते हैं इस वक्त की अहम खबर क्या है। इस वक्त की अहम खबर कर्नाटका स्टेट से है, जहां पर इलेक्शन की कब डेट का ऐलान होगा, इस याद में तमाम पार्टियां तैयार होकर बैठी हुई हैं। कुछ एमएलए, कुछ पार्टियां और कुछ लीडर्स बस अपने आप की जीत की कोशिश में लगे हुए हैं, किस तरह से इस वक्त हम जीत हासिल कर सकें। देखना यह है कि इस वक्त जो इलेक्शन होगा 2023 का, उसमें कांग्रेस पार्टी की हुकूमत बनेगी, बीजेपी की बनेगी, या फिर कोई ऐसी पार्टी होगी जिसको लेकर हुकूमत बनाई जाएगी, वो जेडीएस होगी। क्या जेडीएस इस वक्त किंग मेकर का रोल अदा करेगा या कोई एक सिंगल पार्टी इस स्टेट में हुकूमत बनाने के काबिल बन सकती है? जिस तरह से लोगों के हालात को देखा जाए, देश की परिस्थिति को देखा जाए, तो लोगों का जहन तो कांग्रेस पार्टी की तरफ बढ़ता जा रहा है, मगर क्या कांग्रेस पार्टी को लोग वोट देकर इस स्टेट में कांग्रेस पार्टी की हुकूमत कायम करेंगे, या कुछ जेडीएस है जिसमें मुदाखलत कर कर बीजेपी की वोट को बढ़ाने की कोशिश करेगी? इस तरह की तमाम कयास आराइयाँ लगी हुई हैं। तमाम लोग परेशानी में हैं, कुछ लोग कोशिश में लगे हुए हैं अपने अपने क्षेत्र में किस तरह से हम लोगों को लुभाया जाए, वोटर्स को मनाया जाए और अपनी हुकूमत बनाई जाए। ये काफ़ी दिलचस्प बात होगा कि कब इलेक्शन कमिश्नर जो है कर्नाटका स्टेट का इलेक्शन विधानसौदा 2023 का ऐलान करेगा और किस तरह की हलचल जो है कर्नाटका स्टेट में शुरू होगी। आइए देखते हैं। इसी संदर्भ में तमाम पार्टियों के लीडर्स बड़े बड़े अपने कोशिश में लगे हुए हैं। कांग्रेस पार्टी की तरफ से जो डिस्ट्रिक्ट बेलगावी डिस्ट्रिक्ट के और कर्नाटका के मशहूर लीडर जनाब Satish jarkeholi, तो बस उन्हें फुर्सत ही नहीं है, हर वक्त दौरों पे है और लोगों को हुजूम को मुखातिब होते हुए चले जा रहे हैं और कांग्रेस पार्टी के अवेयरनेस को बेदार करते हुए जा रहे हैं। एक ऐसा लीडर है जो एक ज़मीनी लेवल पर है और हमेशा कांग्रेस की फ़िक्र में किस तरह कांग्रेस को इस वक्त हुकूमत में लाया जाए, इस कोशिश में ये लीडर लगा हुआ है जिसका नाम Satish jarkeholi है। लोगों ने उनके दिलों में छा चुके हैं और लोग भी उनसे मोहब्बत इस तरह करते हैं कि सतीश अन्ना के हुक्म पर हर तरह के लिए वो तैयार होते हैं और उनकी मदद करते हुए आ रहे हैं।
खबरों को Prime news India पर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए, लाइक और शेयर करना न भूलिए।